देवी अहिल्या की एक ही ललकार ने मलहार सरकार को सोचने पे किया मजबूर, द्वारकारानी का मूँ किया बंद और रागुबा के शड्यंत्र को किया निस्त्नाभूर्थ नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके, अपने चैनल हंगरी स्पिरेट्स में हंगरी स्पिरेट्स देख रहे, सारे दर्शकों का मैं अंजुशर्मा दिल से स्वागत करती हूँ, यही इसी कड़ी वाली देवी अहिल्या हमें चाहिए थी, इतनी ही निडर थी देवी अहिल्या और इतनी ही विश्वास से भरी हुई थी, कि जब वो बोलती थी, तो दूसरा देखता ही रह जाता था, आज फिर से काफी एपिसोड से यह अहिल्या हम देख रहे हैं, जिसको हम देखना चाहते थे, आज तो जो देवी अहिल्या ने कड़ी की शुरुआत में बो तो बेल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें, अकेली खड़ी है इस समय देवी अहिल्या, ना पिता का साथ है, ना पुत्र का साथ है, मगर मालवा को बचाना है, सच का साथ उनके साथ है, शिव शम्भू का आशीरवाद उन तुम गलत कर रही हो, तुम तो ऐसी हो, तुम तो ऐसी हो, तो जो देवी अहिल्या ललकार के बोलती है, और कहती है, कि सम्मान करती हूँ आपका, मगर आप से राजनिती में कोई सलाह नहीं चाहिए, और साथ में जो गुन्नु जी की तारीफ में बोलती है, मजा ही आगया दोस्तों, क्योंकि इसे एक चीज तो प्लेयर है, कि देवी अहिल्या कभी भी गुन्नु जी के इस नकली प्राइश्चित को मानेगी नहीं, द्वार का रानी माने तो माने, तो इसका असर सिर्फ यहीं पे नहीं हुआ दोस्तों, कि मलहार सरकार ने पत्र रोक दिये, लोग तो शुरू से ही द्वार का रानी और गुन्नु जी की नीती रही है, कि कोई भी दुश्मन है देवी अहिल्या का, उसे दोस्ती करो फटा-फट, और दोस्ती कर ली, देवी अहिल्या नहीं रुकी अपने काम से, उन्होंने अपना काम जारी रखा दोस्तों, यह है उनसे ज चोड़ के आये थे, वही तिर रागुबा ने भेज दिया देवी अहिल्या के लिए, यानि कि उन पे हमला करने की तयारी कर दी, तो वहां पे भी देवी अहिल्या को शिव शंबु का शीरवाद मिला केसर के रूप में, अब केसर तो केसर है भाई, केसर तो बहुत अच्छ चलेगा क्योंकि केसर के घर तक तो वह पहुँच गई है, तो अच्छा लगेगा देवी अहिल्या को, ये तो उन्होंने वैसे भी कह दिया कि ऐसा यूथ जब एमर्च हो रहा है मालवा में, तो इससे तो मालवा का भविश्य सुंदर ही सुंदर है, और साथ में उन्होंने तीर से अंदाजा भी लगा लिया है कि हमला वर कोन है, और डेफिनली हमला वर रागुबा, गुनुजी के अलावा और कोन हो सकता है, और तीर से नजर आता है कि कोई शाही तीर ही है, तो दोस्तों ये सब कुछ आज की कड़ी में हुआ, जिससे दो तिन चीजे सामने आई ह कि अब कोई द्वार का रानी और कोई गुनुजी देवी एहल्या के रास्ते का रोड़ा बन नहीं सकते हैं, चाहे कितने भी वो दुश्मनों से हाथ मिला ले, मगर जिसके साथ सच है, उसके साथ इनसाफ है, और शिव शंबु सच का ही साथ देते हैं, इसलिए देवी एहल के इस बुलंद हौंसले को देखके, आगे देखते हैं, क्या होता है, क्योंकि बहुत जल्द रागुबा के इस शर्यंतर से नकाब उतरने वाला है, दोस्तों, क्योंकि जितना confidence देवी एहल्या दिखा रही है, उससे एक ही चीज सामने आती है, कि शर्यंतर तो पक्का हुआ क्या कहते हो, आप इसके बारे में कमेंट कीजिएगा, देखते रही है चैनल, Hungry Spirits, thank you so much.